भारत में UPI का दायरा लगातार बढ़ रहा है। कुछ समय पहले तक टॉफी, बिस्किट या मोबाइल रिचार्ज जैसे छोटे खर्चों में उपयोग आने वाले UPI से अब बड़े खर्चे भी होने लगे हैं। अब लोग स्कूल की फीस, बीमा प्रीमियम से लेकर हॉस्पिटल के बिल का भुगतान भी UPI से कर रहे हैं। UPI से स्पॉट पेमेंट के अलावा ऑटो डेबिट का चलन भी बढ़ा है। लोग OTT सब्सक्रिप्शन के अलावा म्यूचुअल फंड एसआईपी का पेमेंट भी ऑटो डेबिट के जरिए करते हैं, लेकिन अभी तक इसकी लिमिट पंद्रह हजार रुपए तक ही थी। इससे ज्यादा के ऑटो डेबिट के लिए आपको OTP के जरिए अनुमति देनी पड़ती थी, लेकिन अब रिजर्व बैंक ने इसमें बड़ी राहत दी है। रिजर्व बैंक की दिसंबर 2023 की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी यानी MPC की बैठक के बाद 8 दिसंबर को UPI से पेमेंट की लिमिट में बड़े बदलाव किए गए हैं। अब बिना OTP ऑटो डेबिट की सीमा को पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया गया है। यानी अब अगर आप एक लाख रुपए तक का ऑटो डेबिट तय करते हैं तो आपके मोबाइल पर UPI पेमेंट के मौके पर OTP नहीं आएगा। अभी पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा के ऑटो डेबिट पेमेंट के लिए एक्स्ट्रा फैक्टर ऑथेंटिकेशन यानी एएफए की जरूरत होती है। रिजर्व बैंक के अनुसार फिलहाल साढ़े आठ करोड़ UPI खातों में ऑटो डेबिट की सुविधा का इस्तेमाल किया जा रहा है। इससे 2800 करोड़ रुपए का ऑटो डेबिट किया जा रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ऑटो डेबिट पर छूट की सुविधा सभी पेमेंट पर लागू नहीं है। एक लाख रुपए की ये छूट म्यूचुअल फंड सब्सक्रिप्शन, बीमा प्रीमियम सब्सक्रिप्शन और क्रेडिट कार्ड रीपेमेंट के लिए ही लागू की गई है। दूसरी ऑटो डेबिट के लिए आपको अभी भी OTP की जरूरत पड़ने वाली है। OTP की छूट के अलावा एक और बड़ा बदलाव 8 दिसंबर से लागू हो गया है। अब UPI पेमेंट की लिमिट को एक लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख रुपए कर दिया गया है, लेकिन यह सुविधा भी सभी पेमेंट पर अप्लाई नहीं होती है। ये नियम हॉस्पिटल और शैक्षणिक संस्थानों में UPI पेमेंट पर लागू होंगे। npci की वेबसाइट के मुताबिक अभी नॉर्मल UPI पेमेंट की लिमिट एक लाख रुपए है, जबकि कैपिटल मार्केट, कलेक्शन इंश्योरेंस और फॉरेन इनवर्ड रेमिटेंस की जो लिमिट है वो दो लाख रुपए है। चलिए अब चलते चलते आपको ये बता देती हूँ कि upi auto payment सेट करने के फायदे क्या हैं। यह सुविधा क्रेडिट कार्ड उपयोग करने वालों के लिए है। अगर आपके पास महीने में भुगतान की कई तारीखें हैं तो आप मासिक, तीन महीने, छह महीने या साल में एक बार के लिए ऑटो डेबिट की सुविधा चुन सकते हैं। ऑटो डेबिट सेट करने से लेट फीस और पेनल्टी से आप बच जाएंगे। इसमें आप अपनी मर्जी से ऑटो डेबिट ऑप्शन को चुन सकते हैं। ये रेकरिंग पेमेंट करने का आसान तरीका है, साथ ही कैशलेस पेमेंट करने का भी बेस्ट तरीका है।